चाट खाना कितना पसंद होता है और यदि व्रत में खाने के लिए मिल जाए तब तो मज़ा ही आ जाए, क्योंकि व्रत में तो ऐसे ही चटपटी चीज़ें खाने का मन होता है। तो दोस्तों, आप भी व्रत हैं और आपका भी ऐसे ही कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा है तो चलिए आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ एकदम मज़ेदार papdi chaat की recipe. तो दोस्तों, यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और साथ में ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली ऐसी नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आपसे मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों, इस मज़ेदार सी चाट को बनाना हम शुरू करते हैं। हम papdi chaat बनाने वाले हैं तो उसके लिए सबसे पहले हमें पापड़ी बनाना होगा। तो पापड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के बॉयल किए हुए आलू को इस तरह से ग्रेट करके लिया है। अब इसमें हम कुट्टू का आटा डाल देंगे चार पाँच चम्मच, यानी हमें इतना आटा डालना है जिससे कि ये आलू के साथ में ही बाइंड हो जाए, पानी वगैरह में नहीं डाल के इसे गूँथना है और थोड़ा टाइट ही हम इसका डो लगा के तैयार करेंगे। इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक। तो नमक हमें सेंधा नमक यूज करना है जो कि हम व्रत में खाते हैं। तो इस तरह से इसे अच्छे से आलू के साथ में मिक्स करते हुए हम इसका डो तैयार कर लेंगे। यदि ज़रूरत पड़े तो थोड़ा हम और आटा ऐड कर लेंगे, या फिर आदमी आपने ज़्यादा ही आटा डाल लिया तो थोड़ा सा हाथ में बस हल्का सा पानी लगा के इसे बाइंड करें। ज़्यादा पानी इसमें डालने की ज़रूरत नहीं होती है, आलू के साथ में ही ये बाइंड हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया। तो थोड़ा और इसमें रिक्वायर लगा तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच कुट्टू आटे का और उपयोग किया है। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे इस डो को तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम हाथ में ऐसे आधे छोटे चम्मच ऐसे ऑयल डाल देंगे और इस तरह से थोड़ा सा इसके ऑयल के साथ में मिक्स कर लेंगे। ऑयल को आटे के साथ में अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसकी तुरंत ही पापड़ी बनाएंगे। इसे हमें रेस्ट करने के लिए नहीं रखना है। तो साइड में हमने यहाँ पे सूखा कुट्टू का आटा ले लिया है, उसको हाथ में थोड़ा सा इसे लगा के इसको दो भाग में से डिवाइड कर लें और एक भाग को इसे साइड में रख दें और एक भाग को ऐसे बड़ा सा पेड़ा बना के उसे हम बड़ी सी ऐसे रोटी की तरह रोल कर लेंगे। एकदम पतला में नहीं रोल करना है दोस्तों, थोड़ा मोटा ही हमें इसे रोल करना है। तो बस इस तरह से सूखा कुट्टू का आटा लगा के इसे रोल कर लें। तो हमने यहाँ पे इसे रोल कर लिया है। रोल करने के बाद इसे हम फोक से इस तरह से प्रिक कर देंगे जिससे कि ये पापड़ी बने, पूरी नहीं बने। और इस तरह से कोई छोटी कटोरी या फिर ग्लास लेके इस तरह से इसकी हम छोटी छोटी पापड़ियाँ ऐसे कट कर लेंगे। या फिर आपके पास कुकी कटर हो तो उसका आप उपयोग करके इसे कट कर लें। तो ये देखिए इसे कटोरी में ही आ गई। तो साइड से थोड़ा सा इस तरह से हम स्पून निकालेंगे, लगाएंगे ना, तो ये इस तरह से इसे निकल जाएगा। ये देखिए कितनी आसानी से निकल गया है। इसी तरह से हम सभी पापड़ी को कट करके एक प्लेट में निकाल के तैयार कर लेंगे।
तो इसे फोक से इस तरह से ज़रूर से प्रिक कर दें, नहीं तो पूरी की तरह फूल जाएगा और ये पापड़ी नहीं बनेगा। तो papdi chaat की जगह हमारी पूरी चाट बन जाएगी, जो कि हमें मज़ा नहीं आएगा खाने में। तो इस तरह से देखिए हमने यहाँ पे सभी पापड़ी को ऐसे कट करके निकाल लिया है। इसी तरह से हमें सभी पापड़ियाँ बना के तैयार कर लेनी है। तो ये हमने देखिए यहाँ पे सभी पापड़ी को बना के तैयार कर लिया है। अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए हमने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था, तो ऑयल गर्म है। तो अब इसमें हमने पापड़ी को डाल लिया है। बस मीडियम फ्लेम पे इसे उलट पलट के हम अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे, जिससे कि मस्त एकदम ये क्रिस्पी खस्ता फ्राई हो जाए। तो जब एक साइड से फ्राई हो जाएंगी तब इनके दूसरे साइड में इसे पलट लेंगे। अलट पलट के दोनों साइड से इसे अच्छा मस्त एकदम फ्राई होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे, जिससे कि मस्त एकदम हमारी क्रिस्पी क्रिस्पी पापड़ियाँ बनके तैयार हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी पापड़ियाँ तो मस्त फ्राई हो गई हैं। तो बस अब इन्हें हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए तो मस्त फ्राई हो गई हैं, एकदम खस्ता पापड़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। इसी तरह से हम सभी पापड़ी को फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से एक प्लेट में पापड़ी को ले लिया है। तो चलिए अब हम लगाते हैं अपनी चाट। चाट लगाने के लिए इसके ऊपर से हम डाल लेंगे बॉयल किया हुआ इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कटा हुआ आलू। और आलू के बाद इसके ऊपर थोड़ी सी पापड़ी को हम तोड़ के डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से पापड़ी को ऊपर से तोड़ के डाल दिया है। मैं इसमें कैमरा ऑन करना भूल गई थी, जिससे कि ये वाली क्लिप मिस हो गई है। अब इसके ऊपर से डाल देंगे हम अच्छी गाढ़ी फेंटी हुई दही। इसके साथ ही हम डाल देंगे हम व्रत वाली हरी चटनी। और इसी के साथ में व्रत वाली हरी चटनी के साथ में व्रत वाली मीठी चटनी डाल देंगे हम। बस मीठी चटनी डालने के बाद में इसके ऊपर से थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दें और इसी के साथ में थोड़ा सा इसके ऊपर से सेंधा नमक इस तरह से हम स्प्रिंकल कर देंगे। और लीजिए हमारी papdi chaat की प्लेट हो गई है तैयार व्रत में खाने के लिए। तो दोस्तों व्रत हो या ना हो, आप एक बार इस तरह से papdi chaat को बना के ज़रूर से enjoy कीजिएगा। बहुत ही स्वादिष्ट papdi chaat लगती है दोस्तों। तो ये देखिए बनी है एकदम परफेक्ट। तो दोस्तों आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। जल्दी मिलते हैं ऐसे ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।